दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग एसपीडी के रेलवे समान विज्ञान का प्रैक्टिस सेट तेरह इस वीडियो में देखेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel Bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, पानी का भारीपन किस विलय के कारण होता है? तो किस विलय के कारण? तो इसका उत्तर है बी, कैल्शियम के विलय के कारण से। अगला प्रश्न है, निम्न में किससे टेप रिकॉर्डर की टेप लेपित रहती है? तो किससे? तो इसका उत्तर है फेरोमैग्नेटिक चूर्ण से। किससे? फेरोमैग्नेटिक चूर्ण से। अब अगला प्रश्न है, सोडियम धातु को डुबाकर रखा जाता है किसमें? तो सोडियम धातु को कीरोसिन में डुबाकर रखा जाता है। याद रखेंगे, सोडियम धातु को कीरोसिन में डुबाकर रखा जाता है। अब अगला प्रश्न है, यूरिया का रासायनिक नाम क्या है? तो यूरिया का रासायनिक नाम कार्बामाइड है। क्या है? कार्बामाइड। अब अगला प्रश्न है, वह तत्व जो ऑक्सीजन से प्रतिक्रिया नहीं करता क्या कहलाता है? तो इसका उत्तर है बी, आयोडीन। तो याद रखेंगे, आयोडीन जो है ऑक्सीजन से प्रतिक्रिया नहीं करता है। अब अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सी सबसे हल्की गैस है? तो कौन सी? तो इसका उत्तर है हाइड्रोजन जो है सबसे हल्की गैस है। अब अगला प्रश्न है, मरकरी को किस धातु के पात्र में अर्थात किस धातु के बर्तन में रखा जाता है? तो किस धातु के? तो इसका उत्तर है लोहा, जो कि गलत होगा। इसका सही उत्तर सीसा होगा। तो आप लोग याद रखेंगे कि मरकरी को सीसा के धातु के पात्र में रखा जाता है। अब अगला प्रश्न है, निम्न में कौन जल से हल्का होता है? तो कौन होता? तो इसका उत्तर है सोडियम जो है जल से हल्का होता है। याद रखेंगे, सोडियम जल से हल्का होता है। अब अगला प्रश्न है, सामान्य ट्यूबलाइट में कौन सी गैस होती है? तो कौन सी गैस? तो इसका उत्तर है आर्गन के साथ मरकरी वेपर। नेक्स्ट प्रश्न है, मिल्क ऑफ मैग्नीशियम क्या है? तो मिल्क ऑफ मैग्नीशियम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है। क्या है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। अब अगला प्रश्न है, क्वार्ट्ज किससे बनता है? क्वार्ट्ज किससे बनता है? तो इसका उत्तर है सोडियम सिलिकेट से। किससे? सोडियम सिलिकेट से। अब अगला प्रश्न है, सोने के आभूषण बनाने में किस धातु को मिश्रित किया जाता है? तो किस धातु को? तो इसका उत्तर है कॉपर, अर्थात तांबा धातु को। अब अगला प्रश्न है, पोर्टलैंड सीमेंट का आविष्कार किसने किया था? तो पोर्टलैंड सीमेंट का आविष्कार जोसेफ आस्पडीन ने किया था। किसने? जोसेफ आस्पडीन ने। अब अगला प्रश्न है, सबसे भारी धातु कौन है? तो सबसे भारी धातु ओस्मियम है। कौन? ओस्मियम। नेक्स्ट प्रश्न है, प्याज एवं लहसुन में गंध किसके कारण होती है? तो प्याज एवं लहसुन में गंध जो है पोटेशियम के कारण होती। किसके कारण? पोटेशियम के कारण। अब अगला प्रश्न है, हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? तो हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत कच्चा तेल है। क्या? कच्चा तेल। अगला प्रश्न है, किस गैस का प्रयोग सिगरेट लाइटर में होता है? तो इसका उत्तर है ब्यूटेन गैस का प्रयोग सिगरेट लाइटर में होता है। अगला प्रश्न है, सिरका किसकी जलीय विलयन है? तो सिरका जो है एसिटिक अम्ल का जलीय विलयन है। नेक्स्ट प्रश्न है, पनीर निम्न में किसका उदाहरण है? तो पनीर जो है जेल का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, सिरका का रासायनिक नाम क्या है? तो सिरका का रासायनिक नाम एसिटिक एसिड है। क्या? Acetic acid. नेक्स्ट प्रश्न है, पेट्रोल एक मिश्रण है। तो मैं सॉरी पेट्रोल किसका मिश्रण है? तो पेट्रोल जो है हाइड्रोकार्बन का मिश्रण है। किसका? हाइड्रोकार्बन का। नेक्स्ट प्रश्न है, पॉलीथीन प्राप्त होता है किससे? तो पॉलीथीन एथिलीन के बहुलीकरण से प्राप्त होता है। किससे? एथिलीन के बहुलीकरण से। अब अगला प्रश्न है, किस संश्लेषित रेशा को कृत्रिम सिल्क के नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर है रेयॉन को। नेक्स्ट प्रश्न है, रेयॉन क्या है? तो रेयॉन जो है पॉलीएमाइड है। क्या? पॉलीएमाइड। अब अगला प्रश्न है, कार्बन का क्रिस्टलीय रूप कौन सा है? तो कार्बन का क्रिस्टलीय रूप हीरा है। कौन? हीरा। अगला प्रश्न है, कांच किसका मिश्रण होता है? तो कांच जो है बालू और सिलिकेट का मिश्रण होता है। किसका? बालू और सिलिकेट का। अब अगला प्रश्न है, डायनामाइट में मुख्य रूप से पाया जाता है क्या? तो डायनामाइट में मुख्य रूप से नाइट्रोग्लिसरीन पाया जाता है। क्या पाया जाता? नाइट्रोग्लिसरीन। अब अगला प्रश्न है, किस अम्ल में ऑक्सीजन नहीं होता है? तो याद रखेंगे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में ऑक्सीजन नहीं होता है, क्योंकि इसका फॉर्मूला होगा HCl। तो हम लोग यहाँ देख सकते हैं इसमें ऑक्सीजन नहीं होता है। अब अगला प्रश्न है, शौचालय में उपयोग किए जाने वाले दुर्गंध नाशकों में क्या होता है? तो दुर्गंध नाशकों में जो शौचालय में प्रयोग किए जाते हैं उनमें बेंजीन होता है। क्या? बेंजीन। अब अगला प्रश्न है, बिल्डिंग में इस्तेमाल की जाने वाली गैसों में क्या होता? तो इसका उत्तर है ऑक्सीजन एवं एसीटिलीन। क्या? ऑक्सीजन एवं एसीटिलीन। अब अगला प्रश्न है, पृथ्वी की प्रॉपर्टी में निम्न में से कौन सा तत्व सबसे अधिक पाया जाता? तो इसका उत्तर है एल्युमिनियम तत्व। नेक्स्ट प्रश्न है, अग्निशामक से निकलती है, क्या निकलती है? तो अग्निशामक से कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। क्या? कार्बन डाइऑक्साइड अर्थात CO2। अब अगला प्रश्न है, रबर को मजबूत और उछाल लायक बनाने के लिए इनमें क्या मिलाया जाता है? तो इसका उत्तर है सल्फर। नेक्स्ट प्रश्न है, कच्चा एल्युमिनियम किस नाम से जाना जाता है? तो कच्चा एल्युमिनियम बॉक्साइट के नाम से जाना जाता है। क्या? बॉक्साइट के नाम से। अब अगला प्रश्न है, आवर्त सारणी में डब्ल्यू अक्षर किस तत्व को दर्शाता है? तो इसका उत्तर है टंगस्टन को डब्ल्यू अक्षर से आवर्त सारणी में दर्शाया गया है। अब अगला प्रश्न है, कार्बन डाइऑक्साइड की कितनी मात्रा वायुमंडल में रहती है? तो कितनी मात्रा? तो इसका उत्तर है जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत। तो यह था आज के प्रैक्टिस सेट का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।